नमस्कार दोस्तों, D K three home design में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मेरा नाम dk lonkar है और मैं आपके लिए नए नए प्लान्स, नए नए डिजाइन और उसी के साथ साथ में होम डिज़ाइन के बारे में लगभग हर तरह की जानकारी इस चैनल पर लाने की कोशिश करता हूँ। तो स्क्रीन पर जो देख रहे हैं thirty feet by fifty feet का पूरा प्लॉट का एरिया था जिसमें यह प्लान हमने बिठाया है। यह साउथ फेसिंग HOUSE PLAN है, मतलब दक्षिण की दिशा में इसका रोड है। एक ही रोड है दक्षिण की दिशा में और बाकी तीनों साइड जो है दूसरों के प्लॉट्स है। तो हमने VANTILATION का पूरा ख्याल रखा है इस प्लान में। यहाँ पर मेन गेट बताया गया है, यहाँ से रोड से एंट्री करेंगे तो यहाँ पर पार्किंग के लिए जगह मिलती है। तो बारह फीट आठ इंच, बारह फीट आठ इंच बाय चौदह फीट सात इंच का यहाँ पे पार्किंग के लिए एरिया मिलता है। उसके बाद में यहाँ पर तीन फीट का पैसा छोड़ा गया है, यह पीछे की साइड में की जगह यूज़ करने के लिए दिया गया है। यहाँ पर ये स्टेप चढ़ के इस एंट्री करेंगे इस सिट आउट में। दस फीट तीन इंच बाय छः फीट का ये सिट आउट का एरिया दिया गया है। यहाँ पर एक बड़ा सा विंडो हम लगा सकते हैं या तो पूरा ग्लास भी हम लगा सकते हैं। उसके बाद में एंट्री कर सकते हैं हमारे लिविंग रूम में। ग्यारह फीट बाय दस फीट आठ इंच का हमारे लिविंग रूम का साइज दिया गया है। आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ पर हमने डाइनिंग का एरिया सेपरेट दिया है। आठ फीट बाय सात फीट चार इंच का यहाँ पे डाइनिंग का एरिया मिलता है। उसके बाद में पीछे की साइड में जाने के लिए, आने जाने के लिए तीन फीट चार इंच का पैसेज छोड़ा गया है। यहाँ पर हमने किचन दिया है, ग्यारह फीट बाय दस फीट दस इंच का किचन दिया गया है, मतलब लगभग ग्यारह फीट बाय ग्यारह फीट का दिया गया है। और किचन को यहाँ पर एक डोर भी दिया गया है इस वॉश एरिया को यूज़ करने के लिए। और यहाँ से हम बाहर भी निकल सकते हैं और अंदर भी आ सकते हैं। यहाँ पर किचन को एक स्टोर रूम दिया गया है पाँच फीट बाय पाँच फीट का। डाइनिंग के सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा पूजा रूम एडजस्ट किया है जिसका साइज है तीन फीट बाय चार फीट का। आगे बढ़ते देखिए यहाँ पर हमने कॉमन टॉयलेट बाथरूम दिया है, यहाँ पर बाथरूम और यहाँ पर टॉयलेट दिया गया है। और यहाँ पर हमने स्टेयरकेस दिया है, यहाँ पर एक डोर ओपन करके इस स्टेयरकेस यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारी सीढ़ी स्टार्ट होती है और हम यू टर्न करके फर्स्ट फ्लोर पर पहुँच जाते हैं। तो ये स्टेयरकेस जो है हम अंदर से यूज़ कर सकते हैं इस डोर से, लेकिन इसे बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऊपर का फ्लोर रेंट के हिसाब से देना है, मतलब ऊपर की मंजिल जो है आपको किराए के हिसाब से देना है, तो वो जो ऊपर वाली फैमिली जो है वो इस साइड से आ, आ सकती है। यहाँ पर जो तीन फीट का पैसे छोड़ा गया है यहाँ से आ सकती है और लैंडिंग के नीचे से यहाँ पर एंट्री कर सकती है और यहाँ से ऊपर चल जाती है। मतलब ये नीचे वाली फैमिली को कोई भी डिस्टर्ब नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एक डोर बताया गया है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा बेडरूम दिया है दस फीट बाय ग्यारह फीट का, और इसे एक विंडो यहाँ पर दिया है क्योंकि इस साइड में हमने तीन फीट का पैसेज छोड़ा है। लास्ट में हमारा मास्टर बेडरूम बताया गया है यहाँ पर। अब इस इसका साइज जो दिया गया है ग्यारह फीट बाय दस फीट आठ इंच का, मतलब मतलब लगभग ग्यारह फीट बाय ग्यारह फीट का। और इसे एक बालकनी भी दी, दी गई है, यहाँ पर एक डोर रहेगा और ये बालकनी हम यूज़ कर सकते हैं। और इसे एक अटैच टॉयलेट बाथरूम भी दिया गया है जिसका साइज है चार फीट बाय सात फीट का, और इसे वेंटिलेटर यहाँ पर बताया गया है। तो आप देख सकते हैं कुल मिलाकर यहाँ पर बेडरूम और यहाँ पर एक बेडरूम हमने भी दी है। उसके बाद में कॉमन टॉयलेट बाथरूम जो है दिया गया है वो सेपरेटली दिया गया है और ये मास्टर बेडरूम को अटैच भी टॉयलेट बाथरूम दिया गया है। स्टेयरकेस जो इस टाइप में दिया है कि हम बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं और अंदर से भी यूज़ कर सके।
यहाँ पर एक पूजा रूम भी दिया गया है, यहाँ पर एक डाइनिंग भी एरिया दिया गया है, स्टोर रूम भी दिया गया है, किचन भी सेपरेटली दिया गया है, किचन का साइज़ भी काफ़ी बड़ा दिया गया है और लिविंग रूम भी दिया गया है और यहाँ पर सिट आउट भी दिया गया है। अगर आप चाहे तो इस सिट आउट को इस लिविंग रूम में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब पूरा जो लिविंग रूम का साइज़ बढ़ सकता है। तो इस टाइप में 30 फीट बाय 50 फीट का ये साउथ फेसिंग HOUSE PLAN है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन डोर जो रखा गया है, है वो ईस्ट फेस में बताया गया है और किचन का जो पोजीशन है वो भी वास्तु के हिसाब से हमने एडजस्टमेंट करने की कोशिश की है। इस प्लान में आउटर वॉल जो है 9 इंच के लिए है और इनर वॉल जो है 4 इंच के लिए है। तो आशा करता हूँ कि आज का जो, जो प्लान है आपको डिटेल में समझ में और पसंद आया है। अगर आपको ये प्लान पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपको लगता है इस वीडियो से किसी का फायदा हो सकता है तो इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे एक बार रिक्वेस्ट है हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगभग हज़ारों की तादाद में यहाँ पे प्लान्स और डिजाइन हमने अपलोड किए हैं और आने वाले समय में और भी हज़ारों प्लान्स, डिजाइन और होम डिजाइन के बारे में हर तरह की जानकारी हम इस चैनल पर लाने वाले हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो आपका कीमती समय दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।